अक्सर हम सोचते हैं कि toddler Parenting इतनी मुश्किल क्यों है। नेक्स्ट तीन मिनट में हम आपके toddler Parenting से रिलेटेड पर्सपेक्टिव को बिल्कुल बदल देंगे। एक से तीन साल की उम्र के बच्चे फुल ऑफ एनर्जी और क्यूरियस माइंडेड होते हैं और उनका फेवरेट काम अपनी बाउंड्रीज और लिमिट्स को चैलेंज करना होता है। positive parenting discipline है क्या? इस अप्रोच के जरिए बच्चों के साथ एक स्ट्रॉन्ग और रिस्पेक्टफुल रिलेशनशिप बनाया जाता है, जिसमें उन्हें अहम life skill, self control, responsibility और हेल्दी बिहेवियर पैटर्न सिखाया जाता है। लेकिन ये सब कुछ बच्चे को पनिशमेंट या सजा दिए बगैर सिखाया जाता है। इस सब का फायदा क्या है? positive discipline से बच्चे की सेल्फ एस्टीम बढ़ती है, वो खुद को अहम तसव्वुर करते हैं और यही कॉन्फिडेंस उनकी ज़िंदगी के हर काम में नजर आता है। जब उन्हें यकीन होगा कि उन्हें डांटा या सजा नहीं दी जाएगी। एज पेरेंट्स बच्चों में इन छह strategies के जरिए positive discipline पैदा किया जा सकता है। एक, बच्चों के लिए सबसे अहम उसके वालिदैन हैं, जिनको देखकर वो सीखता है, इसीलिए पॉजिटिव बिहेवियर मॉडलिंग बहुत ज़रूरी है। बच्चों के साथ पॉजिटिव लैंग्वेज इस्तेमाल करें और मुख्तलिफ चॉइसेस दें। जैसे जब आपका बच्चा भाग रहा हो तो भागो नहीं कहने के बजाय आप उन्हें गाइड कर सकते हैं कि वो आराम से वॉक करे। बच्चों की रूटीन सेट करें और एज अप्रोप्रिएट टास्क दें और ग्रेजुअली टास्क डिफ़िकल्टी को इंक्रीज करें ताकि बच्चा सेल्फ कॉन्फिडेंट रहे। सबसे अहम है पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट, लेकिन इसके इस्तेमाल में प्रायोरिटी नेचुरल और लॉजिकल रीइंफोर्समेंट को दें। यहाँ हम आपको बिहेवियर मैनेजमेंट का बताएंगे। जब बच्चा कोई नेगेटिव बिहेवियर शो करे तो उस बिहेवियर को रीडायरेक्ट करने की कोशिश करें। जैसे अगर toddler टैंट्रम शो कर रहा है तो उसे उस जगह से हटाकर किसी पुरसुकून कोने में ले जाएं। Toddlers इस एज में बहुत तेज़ी से सीखते हैं। बच्चे से कम्युनिकेट करें, उसे डिफरेंट इमोशंस के बारे में सिखाएं और उन्हें कब इस्तेमाल करना है, उनकी प्रॉब्लम्स के मुतालिक लॉजिकल सॉल्यूशंस दें। क्रिटिसिज्म के बजाय पॉजिटिव फीडबैक इस्तेमाल करें, क्योंकि बच्चे का ब्रेन वालिदैन की हर बात को अब्जॉर्ब कर रहा होता है और अपने आप को उस लिहाज से तैयार करने की कोशिश करता है। जितना ज़्यादा पॉजिटिव इनपुट देंगे, उनकी पर्सनालिटी में भी वो नजर आएगी। positive discipline सबके सामने करने के बजाय अकेले में और पुरसुकून अंदाज में करें। Toddler माइंड पीसफुल और काम एनवायरनमेंट में ज़्यादा बेहतरी से समझ पाता है। अपने बच्चों की छोटी छोटी प्रोग्रेस को सेलिब्रेट करें। This can transform your child from hesitant learner to a curious and empowered explorer. क्या आप भी इस अप्रोच को फॉलो करते हैं? हमें कमेंट में ज़रूर बताएं and follow us for more guidance.